नमस्कार दोस्तों, Safalta Sutra में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हमारे चैनल Safalta Sutra को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आपको सफल, स्वस्थ, सुखी व समृद्ध जीवन जीने के स्वर्णिम ज्ञान सूत्र लगातार मिलता रहे। धन्यवाद। आज से 600 वर्ष पहले इस धरती पर मानव समाज को सत्य, प्रेम, एकता, अहिंसा एवं विश्व बंधुत्व का संदेश देने कबीर का अवतरण हुआ। उनके जन्म के समय भारत की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं धार्मिक स्थिति अत्यंत दयनीय थी। धर्मांधता, रूढ़ियों, कर्मकांडों, विधानों एवं पाखंड से मानवता थर-थर कांप रही थी। ऐसी विषम परिस्थितियों के बीच कबीरदास जी पाखंडियों एवं धर्म के ठेकेदारों को ललकारता हुआ आया और अपने ही बनाए अज्ञानता व असत्य के जाल में फंसे मानवता को बंधन मुक्त करा गया। यूं तो कबीर ने शास्त्र नहीं पढ़े थे, लेकिन उससे बड़ा ज्ञानी कोई नहीं हुआ। जीवन के उलझनों को सुलझाने का उनका अंदाज अनूठा है। वे महज ज्ञान नहीं देते, आंखें खोल देते हैं। उन्होंने कभी छुआछूत, ढोंग, हिंसा, मूर्ति पूजा, जातिवाद, पाखंड को बढ़ावा नहीं दिया। आज भी कबीर भारतीय जनमानस की श्वास प्रश्वास में विद्यमान हैं। उनका चिंतन सर्वथा मौलिक एवं सत्यानुभूति पर आधारित है। साहेब कहते हैं, मैं कहता आँखिन की देखी, तू कहता कागत की लेखी, मैं कहता सुरझावन हारी, तू राख्यो अरुझाई रे। आज भी सदगुरु कबीर साहेब के अमृत वचन सर्वाधिक प्रेरणाप्रद, उपयोगी एवं प्रासंगिक है। उनके शाश्वत संदेश देश काल सीमाओं से परे है। पोथी पढ़ि-पढ़ि जग मुआ, पंडित भया न कोय, ढ़ाई आखर प्रेम का, पढ़े सो पंडित होय। क्या कारण है कि आज मानव जाति तमाम भौतिक सुख-संसाधनों के होते सर्वाधिक तनावग्रस्त, भयाक्रांत एवं सुख-शांति से वंचित है? समाज में भ्रष्टाचार, लूट-खसोट, हिंसा, जातिवाद, पाखंड एवं आतंक सर्वत्र व्याप्त है। इसका कारण है प्रेम के स्थान पर माया-मोह, स्वार्थ, अहंकार एवं असीमित धन पाने की अंधी व कभी न खत्म होने वाली दौड़। स्वार्थ के वशीभूत इंसान नैतिक मूल्यों को भूल गया है। आज पुनः इंसान को सद्गुरु कबीर साहेब के प्रेम संदेशों की आवश्यकता है। उनके प्रेम मार्ग पर चलने की आवश्यकता है। आइए सद्गुरु के इन प्रेम सूत्रों को हृदय में धारण करें, उन्हें जीवन में उतारें, तभी आनंद, सुख, शांति व समृद्धि के द्वार खुलेंगे। धन्यवाद।
प्रेम न बारी उपजै, प्रेम न हाट बिकाय, राजा प्रजा जेहि रुचै, शीस देय ले जाय। संत शिरोमणि कबीरदास जी कहते हैं, प्रेम न तो खेत में उगता है और न ही बाजार में बिकता है। राजा हो या प्रजा, जो भी प्रेम को पाना चाहता है उसे अपने सिर यानी घमंड का त्याग करना पड़ेगा। प्रेम की प्राप्ति के लिए समर्पण भाव अत्यंत आवश्यक है। जो पूर्ण रूप से समर्पित होगा उसे ही प्रेम मिल पाएगा। जाघट प्रेम न संचरे, सोघट जानु मसान, जैसे खाल लुहार की, श्वास लेत बिनु प्राण। कबीरदास जी कहते हैं, जिस जीव के हृदय में प्रेम भाव नहीं होता उसे शमशान के समान भयानक एवं मृत प्राय समझना चाहिए। जैसे लुहार की चमड़े की धौंकनी जो मृत जानवरों की खाल से बनी होती है और बिना प्राणों के ही सांस लेती है। कहने का तात्पर्य यह है कि जीवित रहने के बाद भी प्रेम विहीन व्यक्ति मृत के समान शमशान स्वरूप होता है। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, प्रेम गली अति सांकरी, तामे दो न समाही। संत कबीरदास जी कहते हैं, जब मैं यानी अहंकार मेरे अंदर समाया हुआ था तब ईश्वर मुझे नहीं मिले थे। अब ईश्वर की प्राप्ति होते ही मेरा अहंकार नष्ट हो गया। प्रेम की गली इतनी सकरी होती है कि इसमें एक साथ दो नहीं समा सकते, अर्थात अहंकार के रहते प्रेम नहीं होता। प्रेम के लिए अहंकार का त्याग करना पड़ता है। यह तो घर है प्रेम का, खाला का घर नाही, शीस उतारे भूई धरे, तब पैठे घर माही। कबीरदास जी कहते हैं, यह प्रेम का घर है, मौसी का घर नहीं है। इस घर में पहुंचने के लिए पहले सिर काटकर जमीन पर रखना पड़ता है, तभी इस घर में प्रवेश मिलता है। अर्थात प्रेम के घर में अहंकार का त्याग किए बिना प्रवेश नहीं मिल सकता। प्रेम प्राप्ति की प्रथम व अनिवार्य शर्त है अहंकार रहित होना। छिन ही चढ़े छिन उतरे, सो तो प्रेम न होए, अघट प्रेम पिंजर बसे, प्रेम कहावे सोए। कबीरदास जी कहते हैं, प्रेम वह नहीं जो पल में हो जाए और पल में समाप्त हो जाए। ऐसा प्रेम महज दिखावा है, छलावा है, क्षणिक आकर्षण है। सच्चा प्रेम उसे कहते हैं जो एक बार पूरी तरह तन मन में बस जाए और कभी न घटे, एक रस अविचल रहे। पोथी पढ़ि-पढ़ि जग मुआ, पंडित भया न कोय, ढ़ाई आखर प्रेम का, पढ़े सो पंडित होय।
संत शिरोमणि कबीरदास जी कहते हैं कि विभिन्न प्रकार के शास्त्रों को पढ़कर संसार में अनगिनत लोग मौत के मुंह में समा गए, लेकिन सभी पंडित या ज्ञानी नहीं हो सके, क्योंकि सिर्फ किताबें पढ़कर ईश्वर का साक्षात्कार नहीं किया जा सकता। ढाई अक्षर का शब्द है प्रेम। जिसने प्रेम के वास्तविक ज्ञान को जान लिया, यानी जिसे परमात्मा से सच्चा प्रेम हो गया, वास्तव में वही पंडित है। प्रेम पियाला सो पिए, शीस दक्षिणा देय, लोभी शीस न दे सके, नाम प्रेम का लेय। कबीरदास जी कहते हैं, प्रेम का प्याला केवल वही पी सकता है जो दक्षिणा में सिर चढ़ा दे, यानी जो गुरु के प्रति समर्पित हो। लोभी कितना भी प्रेम की बातें करें या प्रेम पाने की उम्मीद रखे, लेकिन वह अपने सिर का बलिदान नहीं कर सकता। उसमें समर्पण भाव बिल्कुल भी नहीं होता। प्रेम बिकंता मैं सुना, माथा साटे हाट, तनिक विलंब न कीजिए, तत्छिन दीजय काट। सतगुरु कबीरदास जी कहते हैं कि प्रेम बिकता है, मैंने भी सुना है, लेकिन इसको खरीदने के लिए सिर काट कर देना पड़ता है। अर्थात प्रेम में समर्पण भाव सर्वोपरि है। ऐसे प्रेम व्यापार में जरा भी देर न करके तुरंत खरीद लेना चाहिए। प्रेम में पूरी तरह समर्पण का भाव रखने से ही प्रेम की प्राप्ति होती है। प्रेम प्रेम सब कोई कहे, प्रेम न चिन्हे कोई, आठ पहर भी ना रहे, प्रेम कहावे सोई। संत शिरोमणि कबीरदास जी कहते हैं कि सभी लोग प्रेम की बातें करते हैं, परंतु प्रेम के वास्तविक रूप को कोई नहीं जान पाता। जिस प्रेम में मन आठों पहर यानी दिन रात भीगा रहे, उसे ही सच्चा प्रेम कहते हैं। प्रेम का सच्चा मार्ग तो वही है जहां परमात्मा की भक्ति और ज्ञान मिल सके। प्रेम छिपाया ना छिपे, जाघट परगट होए, जो कछु मुख से ना कहे, नयन देत है रोए। कबीरदास जी कहते हैं, हृदय का प्रेम किसी भी प्रकार छिपाने से नहीं छिप सकता, कभी भी प्रकट हो जाता है। जिसके हृदय में प्रेम होता है वह मुंह से नहीं बोलता, पर उसकी आंखों के आंसू प्रेम को प्रकट कर ही देते हैं। दोस्तों, सदगुरु कबीरदास जी के इन महान ज्ञान सूत्रों से आपको उचित मार्गदर्शन व जीवन को सकारात्मक दिशा जरूर मिला होगा। आशा करता हूँ सदगुरु के इन दिव्य संदेशों पर अमल करके आप अपना जीवन सफल, सुखी व समृद्धशाली जरूर बनाएंगे।
कृपया इस प्रस्तुति पर अपनी प्रतिक्रिया कमेंट में लिखकर जरूर दें। संत कबीर के इस शाश्वत ज्ञान सूत्र को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सबको इसका उचित लाभ व मार्गदर्शन मिल सके। हमारे चैनल Safalta Sutra को सब्सक्राइब करके जरूर रखें ताकि ऐसे ही जीवन बदल देने वाले स्वर्णिम ज्ञान सूत्र आपको लगातार मिलता रहे। मैं उमेश जल्द ही आपके लिए लेकर आऊँगा सकारात्मकता, रचनात्मकता एवं नवीनता से परिपूर्ण एक और जीवन सूत्र। जुड़े रहिए Safalta Sutra से। धन्यवाद।